Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे इंजीनियरिंग स्टॉक्स की। चलिए कुछ टाइम पहले हमने इंजीनियरिंग स्टॉक में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करी थी, बीएचईएल, और आज एक और स्टॉक, एक छुपा हुआ स्टॉक, क्या टारगेट तैंतीस सौ प्लस का अचीव कर पाएगा? और Long Term Investment का मतलब बड़े टाइम फ्रेम, और बड़े टाइम फ्रेम होते हैं रिलायबल, और इसी में हम देखते हैं मोमेंटम और लो रिस्क की अपॉर्चुनिटीज। तो चलिए बात करते हैं डिटेल में, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। और आपको पहले ही एक इंपॉर्टेंट बात बता दें, इन वीडियोस को आप यहाँ पे टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह नहीं बल्कि लर्निंग की तरह यूज करें, क्योंकि आप बहुत कुछ सीखोगे। अगर आप रेगुलर व्यूअर हो तो डेफिनेटली आप ऑलरेडी बहुत कुछ सीख रहे होंगे। और अगर आपने अभी तक ये प्राइस एक्शन की सीरीज ज्वाइन नहीं की तो मैं आपको यही कहूंगा, इसको देखिए, सीखिए, बहुत कुछ सीखने को है इस प्राइस एक्शन की सीरीज में। जो रेगुलर वीडियोज आती है उसका बेस, उसका सार सब कुछ यहीं पे है। छोटी छोटी चीजें अगर आप बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट कर रहे हो तब भी आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है ये प्राइस एक्शन की सीरीज। लेकिन मेहनत आपको करनी पड़ेगी देखने में और साथ में चार्ट्स में प्रैक्टिस करने में। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो भाई कैसे आगे आप उन चीजों को अपने दिमाग में फिट कर पाओगे, बैठा पाओगे, और तभी रियल टाइम पे जब एग्जीक्यूशन की बारी आती है तो फिर वही प्रैक्टिस काम आती है। तो चलिए आज बात कर रहे हैं हम एक स्टॉक की। जरा देखिए ये इंजीनियरिंग स्टॉक अलग-अलग तरीके का फेंस, सेंस, डिफेंस, आप देख रहे हो नेशनल बॉर्डर्स को सिक्योर करने वाला फेंस, सेंस और डिफेंस, और साथ में एरो स्ट्रक्चर्स, बहुत सारे एरोस्पेस के लिए ये काम करता है, इंजीनियरिंग, अ, कंपोनेंट्स यहाँ पे बनाता है। और उसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट है hydraulic gear pumps. Hydraulic gear का पंप बहुत जबरदस्त यूज इनका होता है अलग-अलग इंडस्ट्री में, चाहे क्रूड ऑयल की इंडस्ट्री हो, ये, आ, हाई विस्कोसिटी वाले लिक्विड, लिक्विड्स जो होते हैं उनको पंप करने में ये हाइड्रोलिक गियर पंप्स बहुत काम आते हैं। और आप देखिए वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशन तो है ही इस स्टॉक की। तो आप देख रहे हो यही है वो हाइड्रोलिक गियर पंप, आप देखिए। और यही इंडिया में ही नहीं, अमेरिका, यूके यानी कि ब्रिटेन में इसका अच्छा खासा काम है यहाँ पे है। और अभी अगर आप देखो एक चीज बहुत ध्यान से फोकस करना, इस डायरेक्शन में सोचने की कोशिश करना, अभी ना बहुत जबरदस्त तादाद में, फिर से रिपीट करूंगा इसको, इस पॉइंट को फिर से रिपीट करके आपका फोकस डलवाने की कोशिश करूंगा, बहुत जबरदस्त तादाद में पिछले एक साल के अंदर लॉस हुआ है। किस चीज का? डिफेंस इक्विपमेंट्स का, चाहे वो प्लेन हो, चाहे वो ड्रोन हो, चाहे वो टैंक हो, चाहे वो आर्टिलरी हो, बहुत जबरदस्त तरीके से। तो ये जो सेक्टर है इंजीनियरिंग वाला, जहां पे और इंप्रूवमेंट, देखिए एक इंपॉर्टेंट बात, जैसे सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आपने देखा होगा कि एकदम चीजों में बहुत इंप्रूवमेंट हुआ, नई नई टेक्नोलॉजीज आगे आई, जो कंपनीज थी उन्होंने रिसर्च करी, नई नई टेक्नोलॉजीज आगे आई और उस टाइम के जो वेपन सिस्टम्स थे वो बिल्कुल उसी हिसाब से वो चीज़ें देखी। लेकिन अब धीरे धीरे जब बीच में स्टैग्नेट फेज हो गया, वॉर्स एंड ऑल कम हो गई उनकी, तो वहां पे फिर वो जो ग्रोथ है वो रुक जाती है रिसर्च की। लेकिन ये धीरे धीरे जैसे जैसे अभी फिर से इनसिक्योरिटी फील होती रहेगी कंट्रीज को, तो इस डायरेक्शन में और जबरदस्त तरीके से रिसर्च होते रहेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट एक, एक सेक्टोरियल एरिया सोचने के लिए आपको दे रहे हैं। लेकिन ये पंप्स अगर आप देखोगे, चाहे एग्रीकल्चर की बात की जाए तो ट्रैक्टर्स में, और आप देखिए यहाँ पे अलग अलग तरीके के इक्विपमेंट्स में ये यूज होते हैं हाइड्रोलिक पंप्स। तो ये काम है gear pump, action, axial piston pumps, उनमें सब में इसका काम होता है। और ये कंपनी कौन सी है जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो है डायन डायनामेटिक टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। ये स्टॉक अभी कुछ टाइम पहले जब हम आपके लिए भारत बी एच ई एल का स्टॉक लेके आए थे, ये देखिए ये बी एच ई एल इस रेंज में आपके लिए लेके आए थे और टारगेट एरिया यही एटीज के अराउंड का था। देखिए इजीली टारगेट एरिया तक पहुंच चुका है। और क्यों ये कंसोलिडेशन जैसी चल रही थी और साथ में आर एस I M A C D ये वीकली चार्ट है और ये स्टॉक आपके सामने आ गया था। आपको क्या वाह कितनी ईजिली अचीव कर दिया। अब इस स्टॉक को देखना आप, ये स्टॉक बिल्कुल उसी तरीके की सिचुएशन बनाते हुए और स्टॉक हमारी रडार में देख रहे हो, बिल्कुल उसी तरीके की सिचुएशन बनाते हुए और स्टॉक आ गया है रडार में। टारगेट ज्यादा नहीं रखेंगे, टारगेट इनिशियल टारगेट देखिए आपको बार बार एक ही चीज हम कहते हैं कि भाई टारगेट धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे टारगेट अचीव होता है। एकदम ऐसा नहीं कि आपने सोचा आसमान पे स्टॉक जाएगा। तो इनिशियल एरिया जो रहेंगे वो ये है, ये यही वो thirty three hundred thirty four hundred का रेंज है। जैसे जैसे ये एरिया पार होगा तो ये टारगेट जोन और उसके बाद फिर अगला टारगेट जोन ये ऊपर रहेगा। यहाँ से हमारे पास thirty eight thirty six hundred के रेंज का। अब आपको यार वाह देख रहे हो इस पार्ट को, अमेजिंग अमेजिंग, आप खुद ही कहोगे यार ये तो बहुत ही बेहतरीन, कोई कोई ऐसा नहीं कि हम बहुत ही दूर का टारगेट सोच के चल रहे हैं। और डीप स्टॉप लॉस अभी आपके पास अवेलेबल है। सिचुएशन देखिए, हैवी इंजीनियरिंग की बात करो या लाइट इंजीनियरिंग की, स्टॉक इंजीनियरिंग, कौन सा स्टॉक, फिर से रिपीट करेंगे नाम अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो डायनामेटिक टेक्नोलॉजीज लिमिटेड, 1500 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन और कंपनी का जो प्राइस है वो 2440 के अराउंड है। काम देख लीजिए आप, काम हमने आपको बताया एरोस्पेस, ऑटोमोटिव, हाइड्रोलिक इंडस्ट्री, इसका ये काम है। यूरोप, यूरोप में देखिए, यूरोप का नाम आया और यूरोप में इस तरीके से काम चल रही है तो समझ रहे हो कि वहां बहुत जरूरत है अलग-अलग तरीके की इस टाइम पे इन चीजों की। समझ, बिल्कुल रिलेट करने की कोशिश करना। यूरोप पिछले 8-10 महीनों से काफी इनसिक्योर फील कर रहा है, चाहे वो एनर्जी हो चाहे डिफेंस इक्विपमेंट्स हो, सब कुछ झोंक दिया, यूक्रेन को दे दिया, लेकिन अब कंट्रीज के पास खुद के हथियारों की कमी हो गई है। वहां पे अब उनको लगता है यार क्या कहां से करें। ऑल्दो अमेरिका कर रहा है कोशिश, लेकिन लेकिन जरूरी नहीं, देखिए बहुत एक और पा, पार्ट यहाँ पे आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। आपने देखा होगा, आपने सुना होगा ईरान के ड्रोन्स वहां पे डायरेक्टली यूज हो रहे हैं रशिया में, रशिया यूज कर रहा है डायरेक्टली उनको रशिया की तरफ से, और अमेरिका, ब्रिटेन इनके हथियार यूक्रेन यूज कर रहा है, इस तरीके से चल रहा है। लेकिन जब वॉर होता है इसका मतलब ये थोड़ा कि आप पूरा का पूरा एक इक्विपमेंट बना के आपने सप्लाई कर दिया, ठीक है, लेकिन वो जो इक्विपमेंट जो वो वेपन बन रहा है उसकी भी तो अलग अलग छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, होते कि नहीं होते हैं? वो जरूरी थोड़ा है कि ईरान का ड्रोन हो तो वो जो छोटे छोटे पार्ट्स होंगे वो ईरान में ही बन रहे होंगे। जरूरी थोड़ा है कि जो यूक्रेन हथियार यूज कर रहा है, चाहे वो मिसाइल्स हो, चाहे वो आर्टिलरी चीजें हो, चाहे वो टैंक्स हो, चाहे वो प्लेन हो, जो ब्रिटेन उसको सप्लाई कर रहा है या अमेरिका सप्लाई कर रहे हो, तो उनके जो छोटे छोटे इक्विपमेंट्स हो वो वही जो है बन रहे होंगे। कुछ ना कुछ पार्ट, चाहे वो स्टील ही क्यों ना हो उसमें, तो कुछ ना कुछ पार्ट उसका अलग कंट्रीज भी सप्लाई कर रही होंगी, लेकिन इतनी डिटेल में कोई जाता ही नहीं। समझ इस पार्ट को। तो इस डायरेक्शन में भी एक और आपके लिए, एक थॉट प्रोसेस के लिए एक और डायरेक्शन ओपन कर दिया आपके लिए, तो जरा ये जरूर सोचें, क्योंकि अगर सिर्फ सबसे बेसिक एग्जाम्पल मान के चलिए कि टाटा मोटर्स एक गाड़ी बनाता है या मारुति एक गाड़ी बनाती है, तो भाई गाड़ी की आप देखोगे टायर वाली कंपनीज अलग हैं, चाहे वो एमआरएफ हो, अपोलो टायर्स हो, सीएट टायर्स हो, अलग है कि नहीं है। विंडशील्ड वाली जो है, जो शीशे वाली कंपनी है वो अलग है, चाहे वो असाही इंडिया हो, चाहे और भी सेंट गोबेन हो, ये अलग कंपनीज है। अब आप आए और आगे घुसोगे और डिटेल में जाओगे, जब आप कहोगे यार और डिटेल में जाएंगे तो क्या लगता है आपको, हेडलाइट लगती है, आप कहोगे इसको कौन बनाता है, आप कहोगे ये तो ल्यूमैक्स इंडस्ट्रीज बनाती है, ल्यूमैक्स बनाती है इसको, ल्यूमैक्स ऑटो टेक्नोलॉजीज। फिर आप आए, आपने कहा वायरिंग अंदर की, वो कौन बनाता है, आप गए आपने कहा मदरसन सुमी, देख रहे हो इस पार्ट को। तो ऐसी बहुत सारी कंपनीज निकल के आ जाती है जब आप डिटेल में घुसते हो। एक गाड़ी बनती है लेकिन उसमें सौ दो सौ कंपनी एटलीस्ट इतने पार्ट है। फिर आप और गए इंजन में घुसे, आपने कहा इंजेक्टर कौन बनाता है, समझो इस पार्ट को। और आगे जाओगे आप सीट्स में जाओगे, सीट्स में जाओगे फिर फोम दिखेगा आपको, फिर कवर्स दिखेंगे आपको, और डिटेल में जाओगे आपको क्लच कौन बना रहा है, आपको गियर कौन बना रहा है, आप देखोगे। फिर कहोगे यार ये फिर इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स की जब बात आएगी, हाँ समझ ये सारी चीजों की प्रोसेस में यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज इन्वॉल्व होती है, क्योंकि अकेले वो तो असेंबल कर रहा है, वो तो एक कंपनी जो मारुति कर रही है, टाटा कर रही है, वो असेंबल कर रही है, पूरा फ्रेम उन्होंने कर दिया, लेकिन छोटे छोटे कंपोनेंट बहुत सारी कंपनीज आपस में जुड़ी रहती हैं। तो इस तरीके से जरूर सोचे अगर आप मार्केट में सोचते हो तो ये स्टॉक क्यों रडार में आया, इसका मेजर कारण आप देख सकते हो, बहुत जबरदस्त वॉल्यूम बना था, ये वाला देख रहे हो, बैलेंस हो गया प्राइस, अब फिर से तैयारी, अगली तैयारी, लंबी तैयारी, तो चलिए देखेंगे डिटेल में। और फिलहाल कारण देख सकते हो आप, वीकली चार्ट कारण देख सकते हो, और एग्जांपल मैंने आपको दिया डेली चार्ट पे, और देखिए आपको क्या यार वाह, ये जो कैंडल बनी थी ना, ये वाली कैंडल बिल्कुल खतरनाक वाली, अमेजिंग, आरएसआई, एमएसीडी, प्राइस। तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूं वीडियो को, उम्मीद करता हूं रिलेट कर पा रहे होंगे आप। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, और रिस्क मैनेजमेंट लोगों को भी अवेयर करना आपका काम है रिस्क मैनेजमेंट के बारे में भी। Thank you, thank you for watching the video.